Hello everyone, this is your educator Diksha and I welcome you all to the Crash Biology. तो आज के लेक्चर में हम स्टार्ट करेंगे अपनी BSc 3rd semester botany की नेक्स्ट यूनिट, जो unit4 कंटिन्यू कर रहे हैं हम, उसका लास्ट लेक्चर है जिसमें हम देखेंगे Poaceae फैमिली। ये एक मोनोकॉट फैमिली है और ये यहाँ पे एंडिंग है एंजियोस्पर्मिक फैमिलीज़ की। तो Poaceae फैमिली हम देखेंगे। Poaceae फैमिली का ओल्ड नेम है ग्रेमिनी और अभी इसका न्यू नेम है Poaceae, जो कि एक जीनस है पोआ, उसके नाम पे पड़ा Poaceae फैमिली। इसको कॉमनली बोला जाता है ग्रास फैमिली। और Poaceae फैमिली सबसे एडवांस्ड फैमिली है एंजियोस्पर्म्स में। एंजियोस्पर्मिक फैमिलीज जो हैं उन सब में सबसे एडवांस्ड प्लांट्स इस Poaceae फैमिली में ही मिलते हैं। तो सबसे, अ, जो प्रिमिटिव फैमिली है वो कौन सी है, वो है रेनकुलेसी, और सबसे एडवांस्ड फैमिली है Poaceae। तो आज हम इसका कंप्लीट डिस्क्रिप्शन देखेंगे, जैसे हमने बाकी सारी फैमिलीज देखी थी उसी तरह से unit3 में, unit4 में, उस तरह से आज हम Poaceae फैमिली भी कंप्लीट कर लेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं इसका classification, Bentham and Hooker classification. इसमें सबसे पहले class, class monocotyledons, series Glumaceae, order Poales, family Poaceae. Earlier the family was called as Gramineae, जिसको बोलते हैं ग्रास फैमिली। तो ये हमने अभी देख लिया grass, grass family, Gramineae, Poaceae और इसका क्लासिफिकेशन। तो इस फैमिली में हमें काफ़ी नई चीज़ें देखने को मिलेंगी जो कि स्ट्रक्चर्स हमने अभी तक नहीं देखे हैं। इसमें हमारा एक अलग टाइप का इन्फ्लोरेसेंस होगा जिसको बोलते हैं स्पाइकलेट। उसमें ऐसे फ्लावर्स स्ट्रक्चर होंगे जैसे लेमा, पेलिया, ये सारी चीज़ें आपने फर्स्ट टाइम आप देखोगे इसमें, तो वो हम अभी डिस्कस करेंगे। सबसे पहले देखते हैं distribution. Poaceae are one of the largest and most important family of the plant kingdom. तो ये सबसे, अ, लार्जेस्ट और मोस्ट इम्पोर्टेंट फैमिली है प्लांट किंगडम की। They contain about 600 genera and over 10,000 species widely distributed all over the world. इनमें 600 जेनेरा हैं इस फैमिली में और उनमें 10,000 स्पीसीज हैं जो कि वर्ल्ड वाइड डिस्ट्रीब्यूटेड है, हर जगह मिलती हैं पूरे वर्ल्ड में। They show great adaptability and thrive under the most varied conditions occurring from Antarctic to Arctic, from level, uh, to high mon-, mountains, from water, fresh water to lakes and rivers to brackish situations on the coast and under extreme desert conditions. तो इसमें एडेप्टेबिलिटी बहुत है इनके प्लांट्स में, ये कहीं पे भी अडेप्ट कर लेते हैं किसी भी एनवायरनमेंट में, चाहे वो अंटार्कटिक रीजन हो, आर्टिक रीजन हो, सी लेवल से हाई माउंटेन्स तक और फ्रेश वाटर लेक्स के फ्रेश वाटर से रिवर्स तक, और जो कोस्टल एरियाज हैं उनमें और डेजर्ट कंडीशंस में हर जगह इसके प्लांट्स हमें मिल जाते हैं इस फैमिली के। तो एडेप्टेबिलिटी बहुत ज़्यादा है इस फैमिली के प्लांट्स की।
This is the largest family of Indian flora and is represented by about 240 genera and 1190 species occurring throughout the country from sea level to an elevation of about 6000 meters in the Himalaya. तो जो ये फैमिली है, ये लार्जेस्ट फैमिली है इंडियन फ्लोरा की, और इंडिया में इसके 240 जेनेरा हैं और उसमें 240 जेनेरा में 1180 स्पीसीज हैं जो कि थ्रू आउट द कंट्री मिलती है हमें सी लेवल से और हिमालयाज़ की 6000 फीट तक की, 6000 मीटर तक की ऊंचाई पे ये हमें वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड मिलती है इसकी जो फ्लोरा है सारे जेनेरा। इसके कुछ फैमिलियर एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। Wheat, Triticum aestivum, rice, Oryza sativa, maize, Zea mays, oats, Avena sativa, barley, Hordeum vulgare और, और भी काफ़ी सारे हैं। तो ये सारे ग्रेन्स होते हैं, फूड ग्रेन्स, जैसे वीट, राइस। तो अभी हमने देख लिए इसके एग्जाम्पल्स फैमिली के। अब हम नेक्स्ट देखेंगे vegetative characters of the family. तो क्या क्या है इसके वेजिटेटिव कैरेक्टर्स, इसके लीव्स, स्टेम, इनके क्या क्या फीचर्स हैं अभी हम देखने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं। Most of the grasses are annual, biennial और मोस्ट फ्रिक्वेंटली पेरेनियल हर्ब्स। तो जो ग्रासेस हैं वो एनुअल होती हैं, most of the grasses annual होती हैं, बीनियल होती हैं और, अ, मोस्ट फ्रिक्वेंटली मतलब ज़्यादा से ज़्यादा ग्रासेस पेरेनियल हर्ब्स होती हैं। They range in height from less than 2 centimetre to 6 metres savanna grasses of tropics. उनकी हाइट में बहुत वेरिएशन होते हैं, वो 2 सेंटीमीटर से 6 मीटर तक की हो सकती हैं। They are rarely shrubs और trees with woody stems which attain height of 30 metres और मोर इन एशियाटिक बैम्बूज। तो जो बैम्बू है उसकी हाइट 30 मीटर या उससे ज़्यादा भी हो सकती है। तो उस हिसाब से हम ये नहीं कह सकते कि बैम्बू ट्री नहीं, सॉरी ग्रास नहीं है। बैम्बू भी अपने आप में एक ग्रास है और वो लॉन्गेस्ट ग्रास है और वो रेयरली श्रब्स होती हैं इनमें या ट्रीज रेयरली होते हैं, लेकिन बैम्बू एक, अ, ट्री जैसा अपीयरेंस देता है, लेकिन वो ग्रास होता है। Some bamboos have a life cycle of more than 100 years और कुछ बैम्बूज ऐसे होते हैं जिनकी life cycle more than 100 years होती है। Plant is attached by a tuft of fibrous adventitious roots. इसमें जो प्लांट्स हैं वो अटैच कैसे होते हैं सॉइल से? एडवेंटिशियस रूट्स की हेल्प से, fibrous adventitious roots. Perennial grasses persist by means of a sympodial rhizome formed by lower internodes of the stem. जो पेरेनियल ग्रासेस होती हैं वो किसके, अ, हेल्प से परसिस्ट करती हैं? राइजोम होते हैं उनमें, राइजोम फॉर्मेशन होता है जो कि लोअर इंटरनोड स्टेम होती हैं, स्टेम की लोअर इंटरनोड्स की हेल्प से राइजोम फॉर्मेशन होता है, उसी से वो परसिस्ट करती हैं। Aerial stems terminated by inflorescences are known as culms. और जो एरियल स्टेम्स होते हैं जो कि टर्मिनेट किए जाते हैं किसकी हेल्प से?
इन्फ्लोरिसेंस, इन्फ्लोरिसेंस आ जाता है उनकी जगह पे, तो वो वहीं पे उनकी ग्रोथ रुक जाती है, तो उनको बोलते हैं हम culms. The culms are simple और branched. The branching at upper nodes is rare in temperated grasses. तो जो कल्म्स होती हैं वो सिंपल या ब्रांच हो सकती हैं और ब्रांचिंग अपर नोड्स पे रेयर होती है जो टेम्परेट ग्रासेस होती हैं उनमें। They are erect, geniculate, prostrate और creeping, usually cylindrical, jointed with long internodes which are usually hollow और sometimes solid as in जोआ, sorry Zea, sorghum and related genera. ये मोस्टली इरेक्ट होती हैं, जेनिकुलेट होती हैं, प्रोस्ट्रेट होती हैं, ये इसके फीचर्स लिखे हुए हैं। और उनमें लॉन्ग इंटरनोड्स होती हैं जो कि हॉलो होती हैं, उनमें कुछ सॉलिड स्ट्रक्चर्स नहीं होते, वो हॉलो होती हैं। जैसे जिया जो कि मेज प्लांट होता है उसमें हॉलो स्ट्रक्चर होते हैं स्टेम में, सोरगम में और उसी से रिलेटेड और जो जेनेरा है उनमें। अब लीफ, इसकी स्पेशलिटीज देखेंगे हम। Basal leaves are crowded in a tuft but leaves on the culm are alternate and distichous. जो बेसल लीव्स होती हैं वो क्राउडेड होती हैं, एक टफ्ट बना लेती हैं, लेकिन जो कल्म्स पे लीव्स होती हैं वो ऑल्टरनेट या डिस्टिकस होती हैं। Each leaf is composed of two parts, the sheath and the blade. इसको लेमाइना बोला जाता है। हर एक लीफ में दो पार्ट्स होते हैं, शीथ और ब्लेड। ब्लेड को बोलते हैं lamina. Venation is usually parallel but occasionally as in some bamboos the veins are provided with transverse veinlets. तो वेनेशन है इसमें पैरेलल होगा, और जैसे कि इसमें मोनोकॉट्स में वेनेशन पैरेलल ही होता है, हमें पता है। उसके अलावा जो बैम्बूज हैं उनमें ट्रांसवर्स वेनलेट्स प्रेजेंट होती हैं, वेंस में ट्रांसवर्स वेनलेट्स भी प्रेजेंट होती हैं। तो ये इसके हो गए वेजिटेटिव कैरेक्टर्स। अब हम इसके इन्फ्लोरेसेंस और फ्लोरल कैरेक्टर्स देखते हैं। Inflorescences terminate the culm and branches. Inflorescence जो ब्रांचेस और कल्म्स हैं उनको टर्मिनेट कर देते हैं, उनकी ग्रोथ रोक देते हैं। The basic unit of inflorescence is spikelet. इनमें इन्फ्लोरेसेंस है spikelet. The spikelets are sessile और pedicellate and several too many are combined in various ways into spikes. Example Triticum, racemes, example Paspalum और पेनिकल्स, एग्जाम्पल अवेना। तो जो स्पाइकलेट होते हैं वो सेसाइल हो सकते हैं या पेडिसलेट हो सकते हैं, मतलब उनमें पेडिसल भी प्रेजेंट होता है या बिना पेडिसल के भी हो सकते हैं। और उसके अलावा वो डिफरेंट वेज में कंबाइंड भी हो सकते हैं, जैसे स्पाइक्स प्रेजेंट होता है वो ट्रिटिकम में होता है, रेसीम होता है वो पेस्पालम में होता है, पेनिकल्स होते हैं अवेना में। तो ये कुछ अदर जो इन्फ्लोरेसेंस के टाइप्स हैं उनके साथ साथ में स्पाइकलेट्स कंबाइंड हो सकते हैं, जैसे spikelets with spikes, spikelets with racemes and spikelets with panicles. तो ये हो गए inflorescence types. The spikes और racemes are solitary, digitate और scattered along the main axis rachis. जो स्पाइक्स या रेसीम्स होते हैं वो सॉलिटरी होते हैं, अकेले होते हैं, डिजिटेट होते हैं या फिर स्कैटर्ड भी हो सकते हैं मेन एक्सिस पे। और मेन एक्सिस को बोला जाता है रैकिस। याद रखना जो मेन एक्सिस है इन्फ्लोरेसेंस में, स्पाइक में, वो रैकिस बोलते हैं उसको।
Each spikelet consists of a very short or minute axis rachilla bearing two opposite rows of bracts following closely one above the another. जो हर एक स्पाइकलेट होता है उसमें एक बहुत शॉर्ट, एक बहुत छोटा या माइन्यूट एक्सिस होता है जिसको रेकाइला बोलते हैं, रेकिला, जिसपे दो अपोजिट रोज होती हैं ब्रैक्ट्स की और उनमें एक दूसरे के एबव वन अनदर उनमें फॉलो करते हैं, वो ब्रैक्ट्स प्रेजेंट होते हैं इस तरह से। Generally the two lowest bracts sometimes 1 to 6 are sterile and they are termed as sterile और एम्प्टी ग्लूम। तो जो स्ट्रक्चर मैंने स्टार्टिंग में बताया था आपको, डिफरेंट स्ट्रक्चर इस फैमिली में पढ़ने को मिलेंगे। तो पहला है ग्लूम। तो जो लोवेस्ट, दो लोवेस्ट ब्रैक्ट्स होते हैं उनमें वो स्टेराइल होते हैं, वो उनका नंबर हो सकता है 1 से 6, तो उनको हम बोलते हैं स्टेराइल या empty glumes. They vary considerably in shape, size and texture and provide good taxonomic characters. इनमें शेप, साइज डिफरेंट हो सकता है इन ग्लूम्स का और टेक्सचर भी डिफरेंट हो सकता है, और वो एक टेक्सोनॉमिक कैरेक्टर प्रोवाइड करते हैं, मतलब हमें बताते हैं कि ये फैमिली ग्रेमिनी है या Poaceae है, एक टेक्सोनॉमिक कैरेक्टर होता है ये। Occasionally lower and rarely both empty glumes are lost by reduction. Occasionally मतलब नॉर्मली यूजुअली ये होता ही है, लोअर वाला जो ग्लूम है और रेयरली केसेस में होता है दोनों ग्लूम वो रिड्यूस हो जाते हैं, लॉस्ट हो जाते हैं रिडक्शन की हेल्प से। Sometimes as in Panicum there are more than 2 empty glumes, और जैसे पेनिकम एक एग्जाम्पल है उसमें नॉर्मली 2 से ज़्यादा एम्प्टी ग्लूम्स होते हैं। The sterile glumes are followed by a variable number 1 to 50 of fertile और फ्लावरिंग ग्लूम्स और लेमा। अब ये नया नाम है लेमा, ये फर्टाइल, वो है ग्लूम, फर्टाइल ग्लूम, इसको बोलते हैं लेमा। तो ये स्टेराइल ग्लूम्स के बाद होता है एक स्ट्रक्चर जो कि नंबर में वेरिएबल होता है, 1 से 50 हो सकते हैं अलग अलग प्लांट्स में, और ये फर्टाइल होते हैं, फ्लावरिंग ग्लूम्स होते हैं, इनको लेमा कहा जाता है। The fertile glumes are closely similar to the sterile glumes, example Eragrostis, और differ from the, from them in size, shape and texture, example Avena. तो जो फर्टाइल ग्लूम है जिसको बोलते हैं लेमा, वो स्ट्रक्चर है जो स्टेराइल ग्लूम्स जैसा सेम भी हो सकता है जैसे इरेग्रोस्टिस में होता है, और डिफर भी कर सकता है शेप, साइज और टेक्सचर उससे जो स्टेराइल ग्लूम है उससे उसमें अवेना में होता है। ये स्टेराइल ग्लूम और फर्टाइल ग्लूम डिफरेंट टाइप्स के होते हैं अवेना में, और सेम टाइप के होते हैं इरेग्रोस्टिस में।
They are often greenish, keeled और राउंडेड एंड ऑन और ऑनलेस। वो ऑफन मतलब नॉर्मली ग्रीनिश होते हैं, कील्ड होते हैं, राउंडेड होते हैं और ऑन हो सकता है उनमें या ऑन नहीं भी हो सकता है। A membranous binerved or bikeeled structure is present between the fertile glume and rachilla. This structure is known as palea. अब एक नया स्ट्रक्चर है ये पेलिया। हमने तीन थर्ड स्ट्रक्चर पढ़ रहे हैं हम, ये ग्लूम, लेमा और ये नेक्स्ट पेलिया। अब एक माई एक मेम्ब्रेनस बाइनर्व्ड या बाइकील्ड स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है जो फर्टाइल ग्लूम ग्लूम होता है उसमें और रेचिला के बीच में। तो ये स्ट्रक्चर कहलाता है palea. It is partially और wholly enclosed by the fertile glume. तो जो फर्टाइल ग्लूम होता है उससे ये पार्शियली या फिर होली मतलब आधा या पूरा ढका हुआ होता है फर्टाइल ग्लूम की हेल्प से। कौन सा? Palea. The palea morphologically represents bracteole below the flower. जो पेलिया है वो मॉर्फोलॉजिकली क्या रिप्रेजेंट करता है? ब्रैक्टियोल रिप्रेजेंट करता है। जो ब्रैक्टियोल होता है नॉर्मल फ्लावर्स में वो इस Poaceae में वो रिप्रेजेंट किया जाता है पेलिया के द्वारा और फ्लावर के नीचे ये स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है। The lemma and palea bear a flower in their axil. तो जो लेमा और पेलिया है वो अपने एक्सिल में फ्लावर बियर करती हैं। फ्लावर्स, अब हम फ्लावर का स्ट्रक्चर देखेंगे। Flowers are small, inconspicuous, bisexual और unisexual in Zea and related genera, zygomorphic and hypogynous. तो जो फ्लावर हैं उनके क्या क्या फीचर्स हैं? स्मॉल हैं, छोटे छोटे फ्लावर्स हैं, इनकॉन्स्पिकस है मतलब समझ में नहीं आते अच्छे से, स्मॉल, इनकॉन्स्पिकस और बाइसेक्सुअल मतलब दो टाइप्स के फ्लावर मिलेंगे, और यूनिसेक्सुअल होते हैं जिया और उनसे रिलेटेड जेनेरा में जैसे वीट में इस तरह से। और जाइगोमॉर्फिक होते हैं मतलब हम कहीं से भी कट करें तो वो दो इक्वल हाफ्स में नहीं डिवाइड होंगे, मतलब एक ही जगह से काटेंगे तभी दो इक्वल हाफ्स में डिवाइड होंगे बस। और हाइपोगाइनस है मतलब ओवरी सुपीरियर है। पेरियंथ होता है इसमें, नो कैलिक्स एंड कोरोला, इसमें होता है पेरियल, पेरियंथ मतलब टेपल्स प्रेजेंट होंगी। Perianth is highly modified and much reduced and is represented by two minute और fleshy and hyaline structures known as lodicules. अब ये नया स्ट्रक्चर है लॉडिक्यूल्स। तो पेरियंथ इसमें बहुत रिड्यूस्ड होते हैं, हाईली मॉडिफाइड होते हैं और रिप्रेजेंट किए जाते हैं छोटे छोटे फ्लैसी और हाईलाइन स्ट्रक्चर्स होते हैं, उनको बोलते हैं लॉडिक्यूल्स। तो लॉडिक्यूल्स नया स्ट्रक्चर है, पेरियंथ को रिप्रेजेंट करता है, तो ये याद रखना lodicules. The two lodicules are present anterolaterally. तो जो दो लॉडिक्यूल्स में होते हैं वो एंटेरोलेटरली प्रेजेंट होते हैं। Sometimes as in Bambusa the third posterior lodicule is also present. जैसे बैम्बू, बैम्बू का प्लांट होता है, बैम्बूसा बोलते हैं उसको, तो थर्ड पोस्टीरियर लोडिक्यूल इसमें प्रेजेंट होता है। नॉर्मली दो लोडिक्यूल्स प्रेजेंट होते हैं, इसमें थर्ड भी होता है। अब एंड्रोशियम का स्ट्रक्चर देखेंगे क्या क्या है एंड्रोशियम की खासियत। Androecium consist of usually three stamens in a whorl, the odd stamen being anterior. तो जो एंड्रोशियम होता है उसमें तीन स्टेमन्स होते हैं, एक होल में तीन स्टेमन्स, और जो ऑड स्टेमन है वो एंटीरियर होता है।
In Bambusa and Oryza there are two alternate trimerous whorls of stamens. Bambusa bamboo में और ओरिजा मतलब राइस में दो ऑल्टरनेट ट्राइमेरस होल्स होते हैं स्टेमन्स के। The filaments are free and delicate and anthers are basifixed. जो फिलामेंट्स होते हैं वो फ्री होते हैं, डेलिकेट होते हैं और एंथर्स होते हैं basifixed. Apparently and functionally versatile. Dithecous होते हैं, इंट्रोज होते हैं और ओपनिंग होती है उनकी यूजुअली लॉन्गिट्यूडनल स्लिट के हेल्प से। तो ये हो गया एंड्रोशियम के बारे में। नेक्स्ट हम देखेंगे गाइनोसियम के बारे में, आ, मतलब फीमेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर के बारे में। Gynoecium is monocarpellary with a superior unilocular ovary having a single anatropous ovule adnate to the adaxial side of the ovary. तो जो गाइनोशियम है वो मोनोकार्पलरी है, मतलब single gynoecium, single carpel present है और उसमें एक सुपीरियर यूनिलोकुलर ओवरी है, मतलब एक लोक्यूल है ओवरी में और सुपीरियर ओवरी है, उसमें सिंगल एनाट्रोपस ओव्यूल प्रेजेंट है और उसमें एक एनाट्रोपस ओव्यूल प्रेजेंट है जो कि एडनेट है adaxial side of the ovary से। The placentation is basal. जो प्लेसेंटेशन है वो बेसल है। There are two usually two styles but a third style is also present in Bambusa. Normally तो दो स्टाइल्स होती हैं लेकिन थर्ड स्टाइल प्रेजेंट होती है बैम्बूसा में। The stigmas are generally plumose. जो स्टिग्मा का कैरेक्टर है वो प्लूम्यूज होती है। ये हो गया फ्लोरल कैरेक्टर्स के बारे में। अब हम फ्रूट और सीड के बारे में देखते हैं। Fruit is mostly one seeded caryopsis. Caryopsis type का फ्रूट है इसमें, in which the thin ovary wall closely adheres to the seed. जिसमें जो ओवरी होती है, थिन ओवरी बॉल होती है, वो क्लोजली अधेर कर जाती है सीड से, चिपक जाती है वो। तो ये फ्रूट के बारे में हो गया। Sometimes the fruit is nut और बेरी, बैम्बूसा और अट्रिकल एल्यूजाइन। तो कभी कभार जो फ्रूट होता है वो नट या बेरी होता है जैसे बैम्बूसा में, और अट्रिकल होता है एल्यूजाइन में। The endosperm is starchy and the embryo straight. जो एंडोस्पर्म है वो स्टार्ची होता है, स्टार्च प्रेजेंट होता है उसमें, और एम्ब्रियो स्ट्रेट होती है। तो ये फ्रूट और सीड के बारे में हो गया। अब नेक्स्ट हम देखेंगे फ्लोरल फार्मूला के बारे में। तो अब हम देखेंगे ग्रेमिनी या Poaceae फैमिली का फ्लोरल फार्मूला। तो ये ब्रैक्ट, फिर zygomorphic flower, bisexual flower, perianth two, androecium three और सुपीरियर ओवरी और कार्पल वन। तो ये हो गया इसका फ्लोरल फार्मूला। अब फ्लोरल डायग्राम देखते हैं इसका। फ्लोरल डायग्राम हम देख रहे हैं ट्रिटिकम एस्टाइवम का। तो सबसे पहले मदर एक्सिस, फिर ये इसके जो स्ट्रक्चर्स हमने पढ़े थे लॉडिक्यूल्स, पेरियन, सॉरी ब्रैक्ट, ब्रैक्ट में जो लेमा, पेलिया, ये सारे स्ट्रक्चर यहाँ पे रिप्रेजेंट किए गए हैं। इसके बाद ये दो इसमें पेरियंथ दिख रहे हैं, ये और ये, फिर थ्री स्टेमन्स, वन टू थ्री, और ये ओवरी, और ओवरी में ये स्ट्रक्चर्स दिख रहे हैं, ये ये फेदरी स्टिग्मास होते हैं जो ओवरी में स्ट्रक्चर है, ये वाले दो, ये, ये फेदरी स्टिग्मा है। तो ये हो गया इसका फ्लोरल डायग्राम। अब नेक्स्ट हम देखेंगे economic importance of the family. Family किस तरह से इसके प्लांट्स हमारे डेली लाइफ में यूजफुल होते हैं। तो सीरियल्स देखें, सबसे पहले सीरियल्स जो कि फूड ग्रेन होते हैं, जिनको हम अनाज बोलते हैं। तो मेजर सीरियल्स जो नॉर्मली यूज किए जाते हैं, इसके बाद होते हैं, इसके अलावा होते हैं मिलेट्स जो कि स्मॉल ग्रेन होते हैं। तो मेजर सीरियल्स में आते हैं ट्रिटिकम एस्टिवम जिसको व्हीट या गेहूँ बोलते हैं, Oryza sativa, rice, Zea mays, maize, Hordeum vulgare, barley, Avena sativa और ओट्स या जई, और होडियम वुल्गेयर बार्ले को बोलते हैं जौ, और सिकेली सिरेली इसको बोलते हैं राई, ट्रिटिको सिकेल इसको बोलते हैं ट्रिटिकेल। तो ये हो गए मेजर सीरियल्स। अब हम देखेंगे मिलेट्स जो होते हैं, मोटा अनाज बोलते हैं जिसको। तो इसी पे आपको एक इन्फॉर्मेशन और दे दूँ, जो ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री ईयर थी उसको, मतलब अभी तो कंटिन्यू है, दिसंबर है, तो उसको जो यूनाइटेड नेशंस है उसने घोषित किया था international year of the millets, जिससे प्रमोट किया जा सके मिलेट्स को, मिलेट्स के यूज को, मिलेट्स को खाने को प्रमोट किया जा सके। तो मिलेट्स कौन कौन से हैं, या फिर स्मॉल ग्रेन, सोरगम वुल्गेयर जिसको ज्वार बोलते हैं, पेनिसेटम टाइफॉइड्स, पर्ल मिलेट या बाजरा, Setaria italica, yellow foxtail millet, Panicum miliaceum इसको शामा, एलिजाइन कोरोकेना इसको बोलते हैं रागी। तो ये हो गए ग्रेन्स। अब नेक्स्ट देखेंगे फॉडर। तो फॉडर क्रॉप्स वो होती हैं जो कि यूज की जाती हैं कैटल्स को फीड कराने के लिए, जो गाय, भैंस, बकरी ये सारे एनिमल्स होते हैं, इनको खिलाने के लिए जो क्रॉप्स होती हैं वो होती हैं फॉडर। तो Cynodon, Poa, Festuca, Stipa orientalis ये कुछ फॉडर क्रॉप्स हैं। नेक्स्ट शुगर, शुगर क्रॉप है सेकेरम ऑफिशनेरम, जो गन्ना होता है शुगर कैन बोलते हैं जिसको, सेकेरम ऑफिशनेरम वो हमें प्रोवाइड करता है sugar. Is a very important source of sugar. ये सोर्स यानी कि चीनी का बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स है। Molasses is a by product of sugar industry, is use in the manufacture of industrial alcohol and alcoholic beverages. तो जो शुगर है या शुगर कैन है यानी कि सेक्रम है, वो शुगर के अलावा एक प्रोडक्ट होता है मोलेसेस, वो भी प्रोवाइड करता है। वो एक बाई प्रोडक्ट है शुगर इंडस्ट्री का, जिसमें जिससे अल्कोहल या अल्कोहलिक बेवरेजेस मिलते हैं हमें उससे, मोलेसेस से। अब नेक्स्ट यूज है इसका फाइबर, सैक्रम मुंजा फाइबर में यूज होता है सैक्रम मुंजा जिसको बोलते हैं मूंज, एंड सैक्रम स्पॉन्टेनियम जिसको बोलते हैं कांस। It is largely use for making ropes, ये रस्सियाँ बनाने के लिए यूज किया जाता है, फाइबर्स में रस्सियाँ बनाई जाती हैं इससे। नेक्स्ट ऑयल्स में सिमोपोगन सिट्रेटस जो कि लेमन ग्रास ऑयल होता है, इसमें से इसकी लीव्स से मिलता है हमें lemon grass oil. Cymbopogon nardus citronella oil from leaves, leaves से सिट्रोनेला ऑयल मिलता है इसकी लीव्स से। Next Vetiveria zizanioides oil of vetiver और खस ऑयल from rhizomes and roots. तो खस ऑयल मिलता है हमें वेटिवेरिया जिजेनॉइड से, और या फिर इसको बोलते हैं ऑयल ऑफ वेटिवर, ये मिलता है रूट से या राइजोम्स से वेटिवेरिया जाइजेनॉइड्स की। तो ये ऑयल्स हो गए। इसके अलावा बैम्बू है जो कि टिम्बर में यूज किया जाता है, तो वो यहाँ पे नोट नहीं है, वो आप नोट कर लेना अपने नोट्स में। तो ये इसके इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस हो गए इस फैमिली के। हमने आज इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस और फ्लोरल फार्मूला, फ्लोरल डायग्राम और floral characters, vegetative characters, distribution और क्लासिफिकेशन सारा कंप्लीट कर लिया Poaceae फैमिली का। और इसी के साथ हमारी एंजियोस्पर्मिक फैमिलीज ख़त्म होती हैं और ये unit4 भी ख़त्म होती है। तो आपने अगर अभी तक unit4 की जो प्रीवियस लेक्चर्स हैं वो नहीं देखे हैं तो प्लीज़ जाके चैनल पे अवेलेबल प्लेलिस्ट में कंप्लीट कर लो, जो कि आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इसके अलावा बाकी जो यूनिट्स हैं unit 1 2 3 of the BSc 3rd semester botany, वो भी आपको प्लेलिस्ट मिल जाएंगी डिस्क्रिप्शन में। आप अपना syllabus वहाँ से कंप्लीट कर लीजिए, विद नोट्स मिलेंगे आपको, इंग्लिश नोट्स है और हिंदी एक्सप्लेनेशन है, तो प्लीज़ कंप्लीट कर लीजिए। और जिसको भी आपको लगे नीड है आप शेयर कर सकते हैं, प्लीज़ आप उसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो और वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना और इंस्टाग्राम पे भी ज़रूर फॉलो करना Crash Biology को। Thanks for watching.